Hello guys, welcome to live Shiksha tube. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए आपको कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, मतलब वो कौन सी बुक है जिसकी हेल्प से आप रेलवे ग्रुप डी की कंप्लीट स्टडी कर सकते हो। इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि आपके जियोग्राफी और हिस्ट्री से क्वेश्चन आएंगे या नहीं, और आपका सारा सिलेबस डिस्कस करूंगा। इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम किस टाइप से होगा और वो कितने मिनट का होगा, कितने क्वेश्चन आएंगे आएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करने करते हैं। शुरू करने से पहले जो हमारे न्यू सब्सक्राइबर हैं मैं उनको बताना चाहूँगा कि हम लोग रेलवे ग्रुप डी के डेली प्रैक्टिस सेट अपलोड करते हैं जिसके अंदर तीस क्वेश्चन होते हैं। अगर आप हमारे डेली प्रैक्टिस सेट देंगे तो आपको रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम देने में काफ़ी हेल्प प्रोवाइड होगी। इसके साथ मैं जो भी रेलवे से जुड़ी जानकारी होती है, जो भी आपके डाउट्स होते हैं, वो सभी डाउट्स एक वीडियो के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से आपको देता हूँ। तो आपको भी अगर कोई डाउट है तो मेरे जो मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उसके नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट कर दीजिए आपकी जो भी क्यूरी है। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके कमेंट का आंसर ज़रूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला जो स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन आता है वो आता है कि सर रेलवे ग्रुप डी का सिलेबस क्या है। दोस्तों मैं आपको एक छोटी सी राय देना चाहता हूँ, चाहे किस कोई भी एग्ज़ाम हो, एसएससी हो, एलडीसी हो, आरआरबी का हो या आ, कुछ भी रिजर्व बैंक का हो, कुछ भी हो, जो भी एसबीआई का हो, जो भी एग्ज़ाम देने जाओ उससे पहले जो एग्ज़ाम की स्टडी करना स्टार्ट करो उससे पहले उसका जो सिलेबस है उसका गहन अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि सिलेबस के आधार पे ही अपन एक रूपरेखा तैयार करते हैं कि अपने को इस टाइप से जाना है और अपने पास इतना टाइम है। तो दोस्तों आप अपने टाइम मैनेजमेंट के लिए क्या कीजिएगा, पहले सिलेबस देखिए। दोस्तों जो आपका ये रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम होगा वो एक रिटर्न फॉर्म में होगा, मतलब आपको सीबीटी के थ्रू देना पड़ेगा। सीबीटी होता क्या है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, मतलब कंप्यूटर पे जाना होगा, कोई भी आपको सेंटर मिलेगा, उस सेंटर में क्या होगा कि कंप्यूटर रखे होंगे, वहाँ पे जैसे आप क्लर्क वगैरह बैंक वगैरह के एग्ज़ाम देते हैं उसी टाइप से एग्ज़ाम होगा। आपको ऑप्शन दिए जाएंगे चार, उनमें से एक ऑप्शन को क्लिक करना है और सबमिट करते जाना है। तो ये तो होगा इस टाइप से एग्ज़ाम। अब सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में जीके के 25 क्वेश्चन आएंगे, अरिथमेटिक एबिलिटी के 20 क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंटेलिजेंस के 30 क्वेश्चन आएंगे और जनरल साइंस के 25 क्वेश्चन आएंगे। दोस्तों जनरल साइंस में क्या क्या आएगा कि दसवीं तक की जो दसवीं तक की आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन तीनों सब्जेक्ट से जो जनरल साइंस में क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और रीजनिंग से भी तीस क्वेश्चन आने हैं। तो आपको फोकस किस किस पे करना है मैं आपको बताता हूँ कि जो रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम होता है उसमें स्टूडेंट मात कहाँ कहाँ खाते हैं। सबसे पहले मात खाते हैं मैथ्स में।
क्योंकि मैथ्स काफ़ी टफ आती है इसकी। रीजनिंग फिर भी कर लेते हैं। और जो हल्के में सब्जेक्ट लेके जाते हैं वो होता है जनरल साइंस, क्योंकि जनरल साइंस की ना तो यूट्यूब पे आपको अच्छे से क्लास मिलती है, ना टीचर्स इतना फोकस करते हैं, क्योंकि सबको लगता है कि जनरल साइंस है और इसको इजी से निकाल लेंगे। बट स्टूडेंट्स 25 नंबर, 25% आपका डिपेंड करता है जनरल साइंस पे। और रेलवे ग्रुप डी के अंदर अभी तक मैं बताऊं तो 2 करोड़ फॉर्म भर चुके हैं। दो, दो करोड़ स्टूडेंट से कंपटीशन करना बहुत टफ कंपटीशन होगा। तो जनरल साइंस पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। आपका 90 मिनट का टेस्ट होगा, ठीक है, और 100 नंबर का ये टेस्ट होगा, और इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग है, वो है वन बाई थर्ड, ठीक है, याद रखिएगा इसमें नेगेटिव मार्किंग है। तो चलिए अब आपका दूसरा जो डाउट है कि सर हिस्ट्री या जियोग्राफी से क्वेश्चन आएंगे या नहीं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिस्ट्री और जियोग्राफी से क्वेश्चन नहीं आएंगे, क्योंकि इसका जो सिलेबस दिया है इन्होंने उसमें आ, पहले क्या होता था कि रेलवे के एग्ज़ाम्स होते थे, रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम होता था, तो उसमें ये कोई सिलेबस रिलीज़ नहीं करते थे। जनरल सिलेबस आएगा कि जो भी आता है, बट इस बार एग्ज़ाम में पर्टिकुलर टॉपिक्स बताए हैं। तो मैंने इस टॉपिक्स पे भी एक वीडियो बनाई हुई है, तो देख लीजिएगा, लास्ट में अटैच कर दूंगा मैं वीडियो, तो उस, उसमें पूरा कंप्लीट सिलेबस आपको दिया गया है, ये टॉपिक आया है, ये ये पूछा जाएगा। तो उसमें क्या है कि हिस्ट्री और जियोग्राफी के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है कि ये सब आएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको बुक कौन सी पढ़नी चाहिए। दोस्तों ये जो बुक है वो है अरिहंत की। अरिहंत एक ऐसा पब्लिकेशन है जो हमेशा एक विशेष टीचर्स की टीम बनाता है। जो टीम होती है वो ही क्वेश्चन गैदर करती है और वो क्वेश्चन छापती है। तो जो दोस्तों ये एक टीम नहीं होती, एक मेंबर्स की बुक नहीं होती, ये बहुत से मेंबर्स की होती है और हर क्वेश्चन बहुत ध्यानपूर्वक देखा जाता है। तो दोस्तों अरिहंत की बुक है ये स्टडी पैकेज के नाम से, और ये रेलवे ग्रुप डी के लिए स्पेशल तैयार की गई है, जिसके अंदर मैं बताना चाहूँगा mathematics, general intelligence and reasoning, general science, general awareness on current affairs, और इसके साथ साथ तीन प्रैक्टिस सेट भी इसमें सोल्व किए गए हैं। वो प्रैक्टिस सेट वो हैं जो 2015-2014 के बीच जो रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो क्वेश्चन आए थे उनको इन्होंने पूरा सोल्व किया है। तो दोस्तों जो ये स्टडी पैकेज है उसको ख़रीद लीजिएगा। इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ से ख़रीदे सर, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ। हिंदी के विद्यार्थियों के लिए हिंदी लिखा हुआ है, railway group D Hindi books, तो उस लिंक पे जाइए, क्लिक कीजिए। शायद इंग्लिश वाली बुक एक सौ तिरपन रुपये की है, कोई खास नहीं है, ज़्यादा रुपए नहीं है, क्योंकि अगर आप कोचिंग करते हैं तो आप बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट करते हैं। तो एक सौ तिरपन रुपये की या एक सौ चालीस रुपये की, जो हिंदी के लिए है वो एक सौ चालीस रुपये की बुक है, उसको ख़रीद लीजिए।
लिंक के थ्रू जाके अपनी सारी डिटेल भरनी है, वो अमेज़न का खुलेगा आपको और वो आपको बुक प्रोवाइड कर दें। दो से चार दिन में आपको बुक मिल जाएगी। तो उसमें लिख देना कि दो से चार दिन में जल्दी से जल्दी बुक मिल जाए। जैसे ही बुक आती है उसका सिलेबस वगैरह इसमें जो कंटेंट दिया उसको अच्छी तरह पढ़ो। उसके बाद अपनी एक रूपरेखा तैयार करो कि मेरे को पंद्रह दिनों में मैथ कंप्लीट करनी है। और करंट अफेयर्स का ऐसा है कि डेली करंट अफेयर्स पढ़ते जाओ, और जो करंट अफेयर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मेरा फेसबुक पेज है LIVE शिक्षा एस एच है, याद रखिएगा S H I K S H A tube T U B E, जब आप ये सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा मेरा पेज, उसको लाइक कर लें। उसमें मैं डेली पंद्रह से बीस पच्चीस क्वेश्चन अपलोड करते रहता हूँ, तो आपको हेल्प मिल जाएगी। दोस्तों आपके और भी कोई डाउट हो, जैसे आ, किसी भी चीज़ का डाउट हो, क्योंकि अभी आ, तो आज से या कल से फॉर्म बंद हो जाएंगे रेलवे ग्रुप डी के, तो अभी आपको बस तैयारी करनी है और दो तीन महीनों में एग्ज़ाम होंगे और मैं एग्ज़ाम पे भी मैंने वीडियो बनाई है, तो देखते रहिए। चलिए धन्यवाद। हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुबह छः से आठ के बीच डेली प्रैक्टिस सेट अपलोड करता हूँ, तो जो भी आपके डाउट हो या जो भी आप प्रैक्टिस सेट देना चाहो तो उसके लिए आ, आपको हेल्प मिल जाएगी। धन्यवाद।